नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Bibliophile Study Centre के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज की इस क्लास के अंदर अपन देखने वाले हैं जो आपका मॉक टेस्ट नंबर 82 है उसके सॉल्यूशन। तो देखते हैं इसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे। अपने इस मॉक टेस्ट का जो पहला क्वेश्चन था वो ये था कि भारत के अंदर कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है, मतलब, मतलब हमारा जब लोकसभा का चुनाव होता है तो कितनी सीटों के ऊपर चुनाव होता है। तो लोकसभा के अंदर जो निर्वाचित सीटें हैं, जो आपकी इलेक्टेड सीटें हैं, कौन सी सीटें हैं जो लोकसभा के अंदर आपकी इलेक्टेड सीट्स हैं, अगर पूछा जाए बताओ वर्तमान के अंदर कितनी है, तो याद रखना वो है 543, 543। उसमें आपको पता अभी हाल ही में इस साल जो चुनाव हुआ है, कब, 2024 में जो चुनाव हुआ है, ठीक है, वो कब से कब तक चला था तो आपको पता हो तो लोकसभा का जो चुनाव इस बार 2024 के अंदर हुआ तो 19 अप्रैल से शुरू हुआ था और कब तक चला था आपका 1 जून तक, 1 जून 2024 तक चला था। कौन सी लोकसभा का चुनाव था अगर आपसे पूछा जाए इस बार, तो इस बार याद रखना अपने को याद होना चाहिए अठारहवीं, एटीन्थ लोकसभा का क्या था आपका चुनाव था। कौन सी लोकसभा का चुनाव था इस बार जो चुनाव हुआ था वो आपका एटीन्थ लोकसभा का चुनाव था। क्लियर है? और सर एकदम क्लियर है। और इसका अगर इस बार रिजल्ट देखोगे तो सबसे ज्यादा जो सीटें जीती है वो किसने जीती है, बीजेपी ने। कितनी, 543 में से 240 सीटें जीती है। सेकंड नंबर पे है Indian National Congress, Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसने कितनी सीटें जीती, 99। थर्ड नंबर पे रही थी आपकी कौन सी, समाजवादी पार्टी। कौन सी थी, समाजवादी पार्टी, यूपी वाली जो अखिलेश यादव वाली पार्टी, समाजवादी पार्टी। और समाजवादी पार्टी ने कितनी सीटें जीती, तो समाजवादी पार्टी ने जीती थी 37 सीट्स। तो 240 सीट बीजेपी ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 99 और समाजवादी पार्टी ने 37, 37 सीटें जीती थी। क्लियर है? तो मैं उम्मीद करता हूं उसमें आपको 1% भी दिक्कत आनी नहीं चाहिए। तो उत्तर क्या हो जाएगा कि हमारे यहाँ लोकसभा में कितनी सीटें हैं, 543 सीट्स हैं। चलो नेक्स्ट अगला। और इस बार जो चुनाव हुआ था 19 अप्रैल से 1 जून तक हुआ था। अगर पूछा जाए कितने चरणों के अंदर ये चुनाव हुआ था तो 7 चरणों के अंदर, सात, सेवन फेज के अंदर ये चुनाव हुआ था। और रिजल्ट कब आया था आपका, 4 जून को। 4 जून को रिजल्ट आया था। रिजल्ट आया क्या वो मैंने आपको बता दिया कि इन पाँच सौ तैंतालीस, फाइव फोर्टी थ्री सीटों में सबसे ज्यादा बीजेपी ने जीती, फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस ने और सिर्फ फिर समाजवादी पार्टी ने। और अगर पूछे इस बार इंडिपेंडेंट कितने रहे आपके, स्वतंत्र इंडिपेंडेंट जो किसी भी पार्टी से ना रहे, अगर कभी पूछा जाए इस बार इंडिपेंडेंट है ना, इंडिपेंडेंट पेंडेंट कितने रहे? तो याद रखना सात। कितने रहे बताओ आपके? सात। सात लोग ऐसे जीते जो किसी भी पार्टी से बिलोंग नहीं करते थे। चलो ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। अगला है आपका कि 1887 में रॉयल सोसाइटी लंदन ने एक अवार्ड दिया और इस अवार्ड का नाम था आपका कौन सा? इस अवार्ड का नाम था डेवी। कौन सा मेडल था आपका? इस अवार्ड का नाम था डेवी मेडल। कौन सा मेडल था आपका? Davy medal. Davy medal. तो 1887 में रॉयल सोसाइटी लंदन ने डेवी मेडल किसको दिया? जिसने पीरियोडिक टेबल के अंदर अपना अच्छा है ना नियम दिया हो या पीरियोडिक टेबल के अंदर अपनी अच्छी थ्योरी दी हो। तो हम अच्छे से जानते हैं इसमें उनका नाम है दोस्तों न्यूलैंड। क्या नाम है? न्यूलैंड। न्यूलैंड नहीं आपको पता हो तो अष्टक का नियम दिया था। कौन सा नियम दिया था? अष्टक का नियम, है ना। हिंदी में बोले तो अष्टक का नियम, English में बोले तो theory of octet, theory of octet, जिसमें इन्होंने बताया था क्या, इन्होंने जितने भी उस वक्त के एलिमेंट्स खोजे थे उसमें से इन्होंने क्या किया, सबको सात सात के अंदर रखा, सेवन सेवन के टुकड़ों में रखा। पहले सात एलिमेंट को रखा, फिर उसके नीचे सेवन एलिमेंट को रखा, फिर उसके नीचे सेवन एलिमेंट को रखा, और उन्होंने बताया कि प्रत्येक आठवां तत्व पहले तत्व की प्रॉपर्टी से क्या है, मेल खाता है, इसलिए इसको बोलते हैं अष्टक का नियम। क्या देखो कैसे, जैसे आपका बोलूं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर आठ नहीं, यहाँ पर कितने बढ़ाए इन्होंने बताओ, इन्होंने कितने बताए, एक दो तीन चार पाँच छह सात ऐसे तत्वों को रखा, फिर आठवां तत्व फिर पहले तत्व के नीचे रखा। तो उन्होंने बताया कि प्रत्येक आठवां तत्व वापस इसके पहले वाले तत्व की सेम प्रॉपर्टी रखता है। इन्होंने परमाणु भार के अकॉर्डिंग, है ना, मास के अकॉर्डिंग इन तत्वों को अरेंज किया था, तो उसी को बोलते हैं अष्टक का नियम, थ्योरी ऑफ ऑक्टेट। और इन्हीं को दोस्तों 1887 में आ, अपने इस पीरियोडिक लॉ के लिए दोस्तों डेवी मेडल दिया गया था। किसके द्वारा? रॉयल सोसाइटी लंदन के द्वारा। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? John Alexander Newland. John Alexander Newland इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला, 1955 में दोस्तों ग्राम और लघु उद्योग के लिए गठित, जो गठित एक समिति बनाई गई थी, उस समिति का अगर आपसे नाम पूछा जाए बताओ क्या नाम है? तो दोस्तों एक्चुअल में एक हमारे अर्थशास्त्री वे हैं जिनका नाम है दोस्तों दत्तात्रेय गोपाल कर्वे। ठीक है, एक अर्थशास्त्री थे। इन्हीं की अध्यक्षता में दोस्तों एक समिति का गठन किया गया था। एक समिति का गठन किया गया था किसके लिए? गांवों के अंदर, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर। कौन से क्षेत्रों के अंदर दोस्तों? ग्रामीण क्षेत्रों में। कौन से क्षेत्रों में? ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर छोटे-छोटे जो उद्योग है उनका कैसे विकास हो, है ना, लघु उद्योगों का, जो स्मॉल इंडस्ट्रीज है, लघु उद्योगों का कैसे विकास हो, डेवलपमेंट हो, इसके लिए दोस्तों एक समिति बनाई गई थी दत्तात्रेय गोपाल कर्वे की अध्यक्षता में, इसलिए उनको शॉर्ट में बोलते हैं कार्वे समिति। तो कार्वे समिति का ही गठन किया गया था किसके द्वारा दोस्तों? उस वक्त योजना आयोग के द्वारा, बोले तो प्लानिंग कमीशन के द्वारा। तो हमसे क्वेश्चन पूछा है, क्या पूछा है? हमसे पूछा है कि 1955 में ग्राम, ग्रामीण क्षेत्रों में या ग्राम और लघु उद्योग के विकास के लिए कौन सी समिति का गठन किया गया था? तो उत्तर आ जाएगा दोस्तों कर्वे समिति। क्या आ जाएगा दोस्तों? उत्तर आ जाएगा आपका कर्वे समिति। ठीक है, नेक्स्ट अगला देखो, अगला है विजय कदम, जिनका भी हाल ही में 67 इयर्स की एज के अंदर दोस्तों निधन हुआ है। अभी इसी साल अगस्त के अंदर समथिंग कुछ निधन हुआ है, अगस्त के आसपास। तो ये पूछ रहा, क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है कि विजय कदम कौन है? तो दोस्तों विजय कदम एक फेमस मराठी भाषा के, कौन से भाषा के? मराठी, मराठी सिनेमा के दोस्तों फेमस एक्टर रहे हैं, अभिनेता रहे हैं, है ना। मराठी सिनेमा के एक फेमस क्या थे दोस्तों? एक्टर थे। ठीक, नेक्स्ट अगला, अगला क्वेश्चन था कि इनमें से किसने दोस्तों हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान करवाया था? कौन सा? हिरण्यगर्भ नामक एक क्या करवाया था दोस्तों? अनुष्ठान करवाया था। तो इधर देखो दोस्तों, हुआ क्या मैं आपको बताता हूं। चालुक्य वंश का ही एक सैनिक था जिसका नाम था दंती दुर्ग। चालुक्य वंश है ना, चालुक्यों के अंडर में एक काम करता था सैनिक जिसका नाम था दोस्तों दंती दुर्ग। दंती दुर्ग को लगा कि अपने ऊपर वाले लीडर में इतना दम वम है नहीं, ये वैसे भी और पल्लों वल्लों से हार रहे हैं, इनका कोई मतलब नहीं, क्यों ना मैं इनको हटा के और अपने ही नवीन शासन की स्थापना कर दूं। तो बिल्कुल इसने आखिरी चालुक्य शासक को हटाकर मारकर और दंती दुर्ग ने क्या किया, एक नवीन वंश की स्थापना की जिसको कहते हैं राष्ट्रकूट वंश। कौन सा वंश दोस्तों? आपने पढ़ा होगा साउथ इंडिया हिस्ट्री में, राष्ट्रकूट वंश। तो राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो दंती दुर्ग ने की थी। किसने की थी? दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की क्या की थी दोस्तों? राष्ट्रकूट वंश की क्या की थी उसने? स्थापना की थी। ठीक है, उसका ये संस्थापक माना जाता है। लेकिन वास्तव में ये क्या था? क्षत्रिय नहीं था। तो अब इसको लगा यार मैं क्षत्रिय तो नहीं हूं, लेकिन मैंने एक नवीन राजवंश की स्थापना क्यों कर दी है, तो क्यों ना मैं ब्राह्मणों को बुलाकर एक अनुष्ठान, एक यज्ञ करवाऊं, एक वैदिक यज्ञ करवाऊं, और जिससे मैं अपने आप को क्षत्रिय होने का दावा कर सकूं। उसके बाद कि अब मैं भी क्या बन गया, क्षत्रिय बन गया। तो इसके लिए दोस्तों यज्ञ करवाया था उसने, जिसको बोलते हैं हिरण्यगर्भ। क्या एक एक यज्ञ करवाया था। हिरण्यगर्भ क्या था दोस्तों? ये एक वैदिक यज्ञ था। वैदिक यज्ञ बोलो या फिर एक बोलो तो एक आपका क्या था दोस्तों, अनुष्ठान था। और इसको करवाया था, किसने करवाया था? तो एक व्यक्ति जिसका नाम है दंतिदुर्ग, जिसने राष्ट्रकूट वंश की क्या की थी दोस्तों, स्थापना की थी। तो मैं उम्मीद करता हूं समझ गया होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि हिरण्यगर्भ क्या है। तो ये एक तरह का वैदिक यज्ञ या क्या था, अनुष्ठान था। नेक्स्ट, अगला, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्रिटिश संसद के निम्नलिखित में से किस एक्ट के तहत यह व्यवस्था हुई कि ब्रिटिश कैबिनेट के एक सदस्य को भारत के लिए राज्य सचिव नियुक्त किया जाएगा? हुआ क्या, मैं आपको बताता हूं। एक्चुअल में, एक्चुअल में क्या होता है दोस्तों कि 1857 में, 1857 में आपको पता है हमारे यहां पर क्रांति होती है, और क्रांति के बाद क्या होता है दोस्तों, भारत के अंदर क्या होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन था वो क्या हो गया दोस्तों, खत्म। ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन क्या हो गया, खत्म। और अब, अब इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, इसके बाद ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने बोला डायरेक्ट ब्रिटेन की गवर्नमेंट इंडिया पर अब क्या करेगी, शासन करेगी, अब कोई कंपनी वंपनी नहीं करेगी। तो इसके बाद अब क्या होता बताओ, ब्रिटेन की गवर्नमेंट क्या करती है, डायरेक्ट अब इंडिया पर क्या करती है दोस्तों, इंडिया पर क्या करती है, शासन। लेकिन अब जरा समझो क्या कहानी है, कैसे करती है। तो अब जो ब्रिटेन का हेड है वो ऑटोमेटिकली इंडिया का भी हेड है, और ब्रिटेन के संविधान में बोला गया वहां का जो हेड होगा वो कौन होगा, वहां का राष्ट्रपति। और ब्रिटेन के संविधान में यह भी बोला गया कि वहां का राष्ट्रपति फिक्स है, वहां का राजा या रानी। तो इसका मतलब ब्रिटेन का संवैधानिक प्रमुख कौन है, वहां का राजा या रानी। तो ऑटोमेटिकली भारत का भी हेड कौन हो गया, ब्रिटेन का राजा या रानी, और राजा या रानी के सर पे क्या होता है? ताज। ताज को English क्या बोलते हैं? क्राउन। तो 1857 के बाद ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने एक नया कानून जारी किया। कौन से साल में? अठारह सौ अट्ठावन में। इसको बोलते हैं 1858 एक्ट। इस एक्ट के तहत उन्होंने नई व्यवस्था की कि अब से भारत का शासन डायरेक्ट किसके अंडर में होगा बताओ, है ना, ब्रिटिश क्राउन के अंडर में। ब्रिटिश क्राउन, आप समझ गए ना, ब्रिटिश क्राउन मतलब जिसके सर पे ताज है, मतलब वहां का जो राष्ट्रपति राजा है रानी। और इसके नीचे एक व्यक्ति काम करेगा जो ब्रिटेन की जो मंत्री है, ब्रिटेन की खुद के मंत्रिमंडल में मंत्री, उन्हीं मंत्रियों में से एक मंत्री है जो भारत का कामकाज देखेगा, उसको बोला जाएगा भारत सचिव। हालांकि ये भी बैठेगा तो कहां पर? ब्रिटेन में ही। और इसके नीचे काम करेगा उसको बोलेंगे गवर्नर जनरल। क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल, या फिर इसी को बोलते थे वॉइसराय। क्या बोलते थे? वॉइसराय। ये कहां बैठेगा? ये इंडिया में बैठेगा। लेकिन अब इसके ऊपर वहां पर ब्रिटेन में कौन बैठेगा? भारत सचिव। और इसके ऊपर होती थी ब्रिटिश क्राउन। तो हमसे यही क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, क्या हमसे क्वेश्चन पूछा गया किस एक्ट के तहत भारत के अंदर यह व्यवस्था हुई कि अब भारत के लिए एक सचिव नियुक्त किया जाएगा जो ब्रिटेन में बैठ, बैठेगा। वो कौन से एक्ट के तहत व्यवस्था हुई? तो 1858 एक्ट के तहत। कौन सा एक्ट का था? 1858 एक्ट। 1858 एक्ट के तहत यह व्यवस्था हुई थी। और पहला भारत का सचिव बनाया गया था लॉर्ड स्टैनले को, लॉर्ड स्टैनले को। और वायसराय कौन थे इंडिया के पहले? कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड कैनिंग भारत का पहला वायसराय था। अगला, अगला है रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में प्लासी का जो युद्ध लड़ा गया था वो किसके खिलाफ लड़ा गया था? पहली बात सत्रह सौ इक्यावन नहीं है, सत्रह सौ सत्तावन है। सत्रह सौ सत्तावन समथिंग, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध लड़ा गया था 1757 में। किसके बीच में? तो इधर तो था आपका अंग्रेजों की तरफ से कौन था? रॉबर्ट क्लाइव, और सामने आपको पता हो तो बंगाल का जो नवाब था उस वक्त, बंगाल का जो नवाब था, क्या नाम था उसका दोस्तों? उसका नाम था सिराजुद्दौला। क्या नाम था उसका? नाम था सिराजुद्दौला। ठीक है, सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला। डन। और हालांकि इसमें रॉबर्ट क्लाइव जीत जाता है, तो प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। कहां पर? प्लासी, प्लासी नामक जगह पर यह युद्ध लड़ा गया था। दैट्स वाई इसको बोलते हैं, कौन सा युद्ध बोलते हैं दोस्तों? प्लासी का युद्ध बोलते हैं। तो प्लासी का युद्ध रॉबर्ट क्लाइव ने किसके खिलाफ लड़ा था? बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला। तो उत्तर क्या आ जाएगा दोस्तों? सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला। डन है। तो छोटे छोटे क्वेश्चन है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं इसमें आपको एक क्वेश्चन भी दिक्कत आनी नहीं चाहिए। क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट अगला देखो। अगला, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जो नटवर सिंह है दोस्तों, जिनका हाल ही में अभी निधन हुआ है तिरानवे साल की एज के अंदर, 93 इयर्स की एज में, वो कौन थे? वो दोस्तों भारत के विदेश मंत्री रह चुके हैं, फॉर्मल एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर। ये भारत के नटवर सिंह क्या रह चुके हैं दोस्तों? नटवर सिंह भारत के विदेश मंत्री रह चुके हैं। तो अब तो क्या होंगे, एक तरीके से पूर्व विदेश मंत्री। अब तो हालांकि इस धरती से चले गए तो ठीक है, पूर्व विदेश मंत्री रहे हैं।
अगला, सर्वाधिक दुर्गम और दुरूह स्थानों तक पहुंचने के लिए, दुरूह मतलब दूर वाले स्थानों तक पहुंचने के लिए परिवहन का निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा मार्ग माना माना जाता है? कितना बेसिक सा क्वेश्चन पूछ लिया। The mode of transport to reach the most remote and distant areas which are most inaccessible is, मतलब आपको ऐसी जगह पे जाना जहां जाना बहुत मुश्किल है, या फिर यहाँ ऐसी जगह जो बहुत दूर है, किससे जाओगे? हवाई जहाज से। दिखती सी बात है भाई, रास्ते पहाड़ों के नीचे दुर्गम होंगे, हवाई जहाज से जाओ क्या दिक्कत है? तो सबसे बेस्ट बताओ कौन सा मार्ग होता है? फिर वायु मार्ग होता है। तो ये तो बेसिक सा क्वेश्चन पूछ लिया है ना, कौन सा हो जाएगा? एयरवेज। नेक्स्ट अगला, समानता के अधिकार के अंतर्गत कितने अधिकार आते हैं? अब ये कईयों को समझ में नहीं आएगा, पता नहीं क्या पूछ लिया। अरे भाई अपन मौलिक अधिकार पढ़ते हैं ना, तो उसमें आपने पता होगा आर्टिकल आपका कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल 14, 15, 16, 17 और 18, ये सारे के सारे दोस्तों क्या है? समानता का अधिकार, राइट टू इक्वलिटी, समानता के अधिकार। क्योंकि 19 से फिर शुरू हो जाते हैं कौन से? स्वतंत्रता के अधिकार 22 तक। तो 14 से आपके सर ने आपको पढ़ाया होगा 18 तक, 14 से 18 तक समानता के अधिकार है। तो कितने समानता के अधिकार हो गए? 1, 2, 3, 4 और 5। तो मैं उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। तो बताओ समानता के अधिकार कितने हैं आपके? 5। नेक्स्ट अगला देखो, अगला है किस कम कैलोरी वाले मधुरक का रासायनिक सूत्र C fourteen H eighteen N two O five होता है, जो चीनी से 200 ग्राम मीठा होता है। कुल मिला के पूछना चाह रहा है उस आर्टिफिशियल स्वीटनर या शुगर का नाम बताओ जो नॉर्मल जो हम घर पे चीनी यूज लेते हैं सुक्रोज, उससे लगभग 200 ग्राम मीठी होती है। तो वो है दोस्तों एस्पार्टेम। कौन होती है दोस्तों? वो शुगर होती है आपकी एस्पार्टेम। नेक्स्ट अगला देखो, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में हुआ, ये सब जानते हैं, लेकिन कब हुआ क्वेश्चन ये पूछ लिया, तो लगभग 7000 साल पहले। कितने? लगभग कहते हैं आज से 7000 वर्ष पूर्व दोस्तों रेशम का आविष्कार हो गया था। कहां पर आविष्कार हो गया था दोस्तों? तो वो हुआ था आपके कहां पर? वो हुआ था आपके चीन में। क्लियर है? कहां पे हुआ था? चीन के अंदर हुआ था। तो ऑल्सो ठीक है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर। नेक्स्ट आओ देखते हैं अगला क्या क्या कहानी नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रमंडल युवा खेल का पहला संस्करण निम्नलिखित में से किस वर्ष के अंदर आयोजित हुआ था? क्या किस वर्ष के अंदर आयोजित हुआ था? तो आओ देखते हैं क्या क्या कहानी नहीं है इसके अंदर। देखो देखो अब इसमें कंफ्यूज मत होना, इसमें कंफ्यूज मत होना। देखो क्या कहानी मैं आपको बताता हूं। देखो एक तो होता है ओनली कॉमनवेल्थ गेम्स, उसमें एज का कोई क्राइटेरिया नहीं है। एक तो होता है ओनली कॉमनवेल्थ गेम्स, हिंदी में क्या बोलते हैं इनको दोस्तों? राष्ट्रमंडल खेल। इसमें वो देश हिस्सा लेते हैं जिन पर कभी ना कभी इंग्लैंड ने क्या किया दोस्तों? राज किया। उनके ग्रुप को बोलते हैं राष्ट्रमंडल देश, है ना। इंग्लैंड ने उन पर कभी ना कभी क्या किया? राज। एक होते हैं दोस्तों कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स क्या होता है दोस्तों? कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स दोस्तों कॉमनवेल्थ यूथ वाले जो युवा वाले गेम्स है उसका जो पहला एडिशन है वो फर्स्ट टाइम कब खेले गए थे? वो खेले गए थे वर्ष 2000 के अंदर। कब खेले गए थे दोस्तों? वर्ष 2000 के अंदर। कब? वर्ष 2000 के अंदर दोस्तों क्या हुआ था? पहली बार दोस्तों ये गेम आपके खेले गए थे। जबकि नॉर्मली सिर्फ कॉमनवेल्थ गेम्स पूछे तो दोस्तों ये पहली बार खेले गए थे 1930 में। इसका तो जगह भी बता देता हूं कहां पर, आपके हैमिल्टन करके एक शहर है, हैमिल्टन कहां पर है दोस्तों? कनाडा में। कहां पर है? कनाडा के अंदर है। और इसमें अगर पूछे लास्ट या लेटेस्ट कहां पर खेले गए दोस्तों, तो लेटेस्ट खेले गए 2022 में। ये प्रत्येक चार वर्ष में होता है। ये कहां पर खेले गए थे दोस्तों? बर्मिंघम में। बर्मिंघम कहां का शहर है दोस्तों? बर्मिंघम। बर्मिंघम कहां का शहर है दोस्तों? ये पड़ता है आपके इंग्लैंड में। और अगर पूछे नेक्स्ट अगले वाले कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ कब होंगे, तो अगले साल, मतलब चार साल बाद 2022 से चार साल जोड़ो कितने, 2026 में। और ये कहाँ खेले जाएंगे? तो एक शहर पड़ता है दोस्तों ग्लासगो। क्या पड़ता है? ग्लासगो। ग्लासगो करके एक शहर पड़ता है। और ये कहां पर है? ये स्कॉटलैंड के अंदर है। तो यूके मतलब ब्रिटेन का ही पार्ट है, लेकिन ब्रिटेन में भी तीन आता है ना, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स। तो इससे पहले वाले बर्मिंघम में इंग्लैंड में थे, इस बार वाले दोस्तों आगे आने वाले ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर खेले जाएंगे। ठीक है, स्कॉटलैंड के अंदर खेले जाएंगे। डन, ओके, ठीक है। तो और लेकिन हमसे पूछा था कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स, क्या पूछा दोस्तों? कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स दोस्तों, ठीक है। और वो पहली बार खेले गए थे वर्ष 2000 में। और लेटेस्ट अगर पूछा जाए तो लेटेस्ट दोस्तों खेले गए थे 2023 में। कहां पर? एक जगह पड़ती है त्रिनिदाद टोबैगो, ये जो वेस्ट इंडीज वाली कंट्रीज है उसमें, ठीक है, कैरेबियन सागर में। कब खेले गए थे? 2023 में। 2023 में। तो मैंने पूरा का पूरा ये आपको बता दिया, आप चाहे कैसा भी क्वेश्चन आ जाए। तो हमसे तो सिर्फ पूछा था कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स का, तो यूथ गेम्स पहली बार कब हुए थे? वर्ष 2000 में। जबकि ओनली कॉमनवेल्थ गेम्स पूछता सबसे पहले कब हुए? तो 1930 के अंदर। पता कब हुए थे? 1930 के अंदर। तो मैं उम्मीद करता हूं इसमें आपको एक परसेंट भी दिक्कत आनी नहीं चाहिए। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट अगला देखो। अगला, गणतंत्र दिवस समारोह में समापन में होने वाला जो इवेंट होता है वो कौन सा होता है? तो दोस्तों वो एक सेरेमनी होती है, उसको बोलते हैं बीटिंग रिट्रीट समारोह। क्या बोलते हैं? बीटिंग रिट्रीट समारोह। जब हमारा रिपब्लिक डे का प्रोग्राम खत्म होता है तो सबसे लास्ट में आखिरी में जो प्रोग्राम होता है उसको बोलते हैं बीटिंग रिट्रीट समारोह। ओके, ठीक है, नेक्स्ट अगला, Which is the first state to provide cash, uh, cash to adolescent girls to buy sanitary napkin? बोला इसमें से किस राज्य ने एक ऐसी योजना चलाई है जिसमें जितने भी ऐसी एडोलसेंट लड़कियां हैं जिनको सैनिटरी नैपकिन, नैपकिन खरीदने के लिए, सैनिटरी नैपकिन खरीदने के लिए गवर्नमेंट ने बोला उनके अकाउंट में सीधे पैसे डाल दिए जाएंगे, तो आप अपने पैसों से डायरेक्ट जाके खरीद के लेके आओ। तो दोस्तों ये योजना मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की है। किसने? मध्य प्रदेश सरकार ने। अगला, ध्रुवीय पवने, जो ध्रुवीय पूर्वी पवने वो किस प्रकार की होती है? मैं पहले भी आपको क्वेश्चन बता चुका हूं कई बार। जो आपका आ, ये होती है, क्या कहते हैं इस जीरो डिग्री से तीस डिग्री ऊपर और तीस डिग्री नीचे तक, तीस डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री साउथ तक। तो दोस्तों ये जो आपकी हवाएं होती हैं जो भूमध्य रेखा के आसपास, इनकी डायरेक्शन जहाँ से आती है वो डायरेक्शन कंसिडर करते हैं। तो जहाँ से आती है अगर आप वो डायरेक्शन देखोगे तो देखो जहाँ से आ रही है तो आ रही है तो मुझे पहले एक बात बताओ, आपको पता ना कैसे डायरेक्शन कैसे कंसिडर करते हैं, प्लस का साइन बना कैसे, अब कैसे आ रही है बताओ, ऐसे आ रही है, है ना, तो अब आप बताओ कैसे आ रही है, तो आप बोलो सर ये आ रही है, क्या आ रही है, ये ऐसे आ रही है, तो बताओ कौन सी दिशा हो जाएगी आपकी, बताओ ये दिशा कौन सी हो जाएगी आपकी, पूर्व। अरे ये क्या नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, ये पूर्व है, ये उत्तर है, तो आ कहाँ से रही बताओ, उत्तर पूर्व, तो पूर्व है ना, तो पूर्व से आ रही है। या इधर नीचे से भी आप देख सकते हो, बताओ यहाँ से आ रही है, तो डायरेक्शन तो ये भी बताओ कौन सी है, पूर्व है भाई, इधर पूर्व की तरफ ही तो है, तो इसलिए इनको बोलते हैं पूर्विया, है ना, पूर्वी पवने या पूर्वाइयाँ भी इनको बोलते हैं, ठीक है। इनके साल भर एकदम डायरेक्शन फिक्स रहती है। लेकिन उसके बाद दोस्तों 30 डिग्री से 60 डिग्री के बीच में अगर देखें, 30 से 60 डिग्री के बीच में देखें तो इनकी डायरेक्शन कैसी होती है दोस्तों, तो ये यूं चलती है, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, यूं, ये इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, यूं चलती है। अब डायरेक्शन कैसी है दोस्तों, तो बताओ इधर से आ रही है तो कौन सी डायरेक्शन है, पश्चिम, और ये भी इधर से आ रही है तो है कौन सी, पश्चिम। ये आपका दक्षिण पश्चिम है, हालांकि ये उत्तर पश्चिम है लेकिन है तो पश्चिम ना, तो इनको बोलते हैं दोस्तों पुछवा, इनको बोलते हैं पछवाइयाँ, ठीक है। इनको English में बोलते हैं वेस्टर्लीज, ये वेस्ट से आ रही है इसलिए वेस्टर्लीज, ये ईस्ट से आती है इसलिए इसको ईस्टर्लीज बोलते हैं। और अगर आप 60 से 90 के बीच में देखें, 60 से 90 के बीच में देखें तो ये तो सेम वही डायरेक्शन होती है जो भूमध्य रेखा इक्वेटर के आसपास होती है। इक्वेटर के आसपास कैसे, ऐसे, ऐसे और ऐसे, ठीक है, सेम यही डायरेक्शन है, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से और ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से। तो कहां से आ रही है, पूर्व से, कहां से आ रही है, पूर्व से। तो इनकी डायरेक्शन साल भर लगभग फिक्स रहती है। और ऐसे साल भर फिक्स वाली जो डायरेक्शन वाली होती हैं, जो चाहे यहाँ हो भूमध्य रेखा के आसपास चाहे ध्रुवों पर हो, इनको बोलते हैं स्थायी पवनें। क्या बोलते हैं दोस्तों, इनको बोलते हैं स्थायी पवनें, फिक्स विंड्स बोलते हैं इनको। और पूर्व साथी इसलिए इनको पूर्वाया भी बोलते हैं। तो ध्रुव में जो पूर्व के देखो, ध्रुव में जो पूर्वी इलाके से पवनें आती है वो किस प्रकार की है, तो साल भर उनकी डायरेक्शन लगभग फिक्स रहती है। दैट्स वाई दोस्तों उनको क्या बोलते हैं, स्थायी, स्थानीय नहीं, स्थायी पवनें। स्थानीय तो मतलब लोकल पर्टिकुलर उसी जगह पर बहने वाली होती है, उसको स्थानीय बोलते हैं। जैसे लू हो गया, ये पर्टिकुलर इलाके के अंदर बहती है, वो स्थानीय पवन है। बट स्थायी पवन जो जिनकी साल भर डायरेक्शन लगभग फिक्स रहती है, तो ऐसी पवनों को बोलते हैं स्थायी, या फिर English में बोलते हैं परमानेंट विंड्स। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि जुलाई 2024 तक हमारा डब्ल्यूपीआई की जो इन्फ्लेशन रेट थी वो क्या थी जुलाई 2024 तक। ये क्वेश्चन अभी कुछ मॉक टेस्ट पहले भी मैंने आपको करवाया था। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा 2.04%। कितना हो जाएगा, 2.04%। अगला अगला अपन कोई भी दोस्तों छोटी सूक्ष्म कोशिकाओं का या बैक्टीरिया वगैरह का जब डायग्राम बनाते हैं तो उसमें अपन देखते हैं सबसे आगे वाला हिस्सा, फिर बीच में ऐसे लंबा सा हिस्सा होता है, लास्ट में ऐसे पूंछ होती है। तो ये जो लंबा सा हिस्सा होता है इसको कहते हैं क्या है, तो उसको कहते हैं दोस्तों फिलामेंट। क्या कहते हैं, फिलामेंट। और हमसे यही पूछा जा रहा है कि उसमें सबसे लंबे हिस्से का नाम क्या होता है, तो सबसे लंबे हिस्से का नाम किसी भी बैक्टीरियल फ्लैजिलम के अंदर वो कौन होता है दोस्तों, फिलामेंट होता है। कौन होता है, वो आपका फिलामेंट होता है। नेक्स्ट अगला बोरगीत एक संगीत रचना, एक टाइप का संगीत है, वो किस टाइप के डांस के साथ में यूज किया जाता है? तो बोरगीत का इस्तेमाल होता है दोस्तों सत्रिया में। किसमें होता है? सत्रिया के अंदर। तो आपको याद रखना बोरगीत का संबंध हमेशा हमेशा किससे दोस्तों? सत्रिया से। किससे है? सत्रिया से। नेक्स्ट अगला देखो, इनमें से कौन सी कोशिका फ्लैम पोरीफेरा के सदस्यों में स्पंजवा और नालों को, आ, को रेखाबद्ध करती है, मतलब एक प्रॉपर सीरीज के अंदर अरेंज करती है। जो अपन पढ़ते हैं ना एनिमल किंगडम के अंदर ग्यारह टाइप के जो फाइलम होते हैं, उसमें से आपके जो पोरीफेरा वगैरह के टाइप के जो जीव होते हैं, तो उनके जो स्पंजेस वगैरह होते हैं उनको प्रॉपर एक सीरीज में अरेंज करने का काम कौन सी कोशिकाएं करती है? तो याद रखना वो करती है कॉलर कोशिकाएं। कौन करती है? वो करती है आपकी कॉलर सेल्स। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, चिल्का झील, चिलिका नहीं चिल्का झील पूछा, चिल्का झील आपको कौन से राज्य में देखने को मिलेगी? तो डाउट ही नहीं, कहां पे दोस्तों? उड़ीसा के अंदर। कहां पे? उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट अगला, इनमें से किस साइट पर कोयले की खदानें नहीं मिलेगी? फोकस करना, यहां वो जगह बताओ जिसमें कोयले की खान, खा, खाने नहीं है। तो सोनीपत में क्या लेना देना, सोनीपत कौन सा है? हरियाणा के अंदर। अब हरियाणा में कहां कोयला है, है ना? तो ये उत्तर हो जाएगा सोनीपत, इसका उत्तर हो जाएगा। जबकि नेवली, सिंगरेनी, कोरबा, ये वो दोस्तों जगह है जहां पर बिल्कुल आपको देखने को मिलेगी। बताओ क्या देखने को मिलेगी? आ, कोयले की खदानें। क्लियर है क्या? जैसे अगर मैं बोलूं नेवली, नेवली कहां पर है दोस्तों? ये जगह है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में यहां बिल्कुल कोयले के भंडार है। सिंगरेनी कहां है आपका? ये इलाका है तेलंगाना में, यहां भी कोयले के भंडार पाए जाते हैं। और कोरबा फेमस इलाका है कहाँ का? छत्तीसगढ़ का। ये तो पूरा फेमस है किसके लिए? कोयले के लिए, तो यहाँ तो कोयले की खदानें है ही है। तो नेवली, सिंगरेनी, कोरबा, यहाँ तो यहाँ तो आपको कोयला मिलेगा, बट सोनीपत हरियाणा में कोई कोयला मिलने वाला नहीं है, तो उत्तर आ जाएगा सोनीपत। नेक्स्ट अगला, अगला क्वेश्चन है महिला और बाल विकास मंत्री, नाम बताओ भी वर्तमान में कौन है वो महिला और बाल विकास मंत्री जिसने महिलाओं के लिए कार्यस्थलों पर सुरक्षित बनाने के लिए एक सी बॉक्स पोर्टल लॉन्च किया है? तो कुल मिलाकर हमसे पूछना चाह रहा है वर्तमान में अभी भारत सरकार की महिला और बाल विकास मंत्री कौन है? ये भी मैंने क्वेश्चन कुछ दिन पहले आपको करवाया था किसी मॉक टेस्ट के अंदर। तो वर्तमान में दोस्तों कौन? अन्नपूर्णा देवी। कौन है? अन्नपूर्णा देवी। नेक्स्ट अगला, इनमें से कौन सा नृत्य दोस्तों कर्नाटक संगीत के, आ, के साथ में किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये दोस्तों। क्या है एक्चुअल में कर्नाटक संगीत, जो दो टाइप के, एक हिंदुस्तानी संगीत घराना और एक होता है कर्नाटक संगीत घराना। अब कर्नाटक का मतलब वो कर्नाटक राज्य की बात नहीं हो रही है, ये एक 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 गायन शैली है कर्नाटक, ठीक है। तो कर्नाटक संगीत पर दोस्तों खास करके दो टाइप के डांस किए जाते हैं क्लासिकल डांस में बोलो। एक तो है दोस्तों भरतनाट्यम, कौन सा किया जाता है? एक तो किया जाता है भरतनाट्यम और एक दोस्तों किया जाता है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। और भरतनाट्यम कहाँ का है दोस्तों? आपका तमिलनाडु का। तो हमसे क्या पूछा है कि इसमें कर्नाटक संगीत के ऊपर कौन सा डांस किया जाता है? कथक नहीं, कुचिपुड़ी बिल्कुल किया जाता है, सत्रिया नहीं, ओडिसी नहीं। तो या तो भरतनाट्यम ऑप्शन में देता है या कुचिपुड़ी। इस बार ऑप्शन हमको क्या दिया? कुचिपुड़ी, तो हम उत्तर लगा देंगे कुचिपुड़ी। हो सकता है कभी कुचिपुड़ी ना हो तो आपको याद रखना कर्नाटक संगीत के ऊपर और कौन सा डांस किया जाता है, तो भरतनाट्यम किया जाता है। जैसे अभी भी अपन ने देखा जो आपका सत्रिया है, अभी भी अपन ने देखा ना सत्रिया, सत्रिया बताओ किस पर किया जाता है? सत्रिया अगर आपके ऊपर पूछा जाए किसके ऊपर किया जाता है, तो अभी भी अपन ने देखा बोर गीत पर। वो कौन से टाइप के गानों पर? बोर गीत पर। सत्रिया तो बोर गीत पर है, जबकि कर्नाटक संगीत भरतनाट्यम और किस पे किया जाता है? आपके कुचिपुड़ी पे। भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी पे किया जाता है। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट अगला देखो, यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति को सी से निरूपित किया जाता है, ठीक है, if marginal propensity to consume is denoted by C, तो सरकारी व्यय को किस रूप में अपन निरूपित कर सकते हैं या एक्सप्रेस कर सकते हैं? ये अच्छा क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। तो पहले तो मैं आपको बता देता हूं, पहले तो मैं आपको बता देता हूं एक्चुअल में अगर आपसे पूछा जाए एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर, जिसको हिंदी में बोलते हैं व्यय गुणक, ये इकोनॉमिक्स में एक टर्म होती है। इसका अगर आपसे पूछा जाए बताओ फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका होता है फॉर्मूला आपका एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर, अगर कभी आपने पढ़ा हो तो इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन, इसका फॉर्मूला होता है one upon marginal propensity to save, मतलब सेविंग्स। मतलब आम भाषा में आप समझने की कोशिश करो, व्यय गुणक कैसे निकाला जाता है, one upon marginal propensity to save. ठीक है, आपको बोले सर ये मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव क्या है, तो आप इसको थोड़ा सा बेसिकली समझने की कोशिश करो। देखो मार्जिनल प्रोपेंसिटी, प्रोपेंसिटी मतलब प्रवृत्ति, प्रोपेंसिटी टू सेव ये कैसे निकालते हैं, तो ये निकालते हैं one minus one minus marginal propensity to consume, marginal propensity to consume. अब ये क्या होता है, अरे भाई इतना तो पता है ना, कंज्यूम का मतलब क्या होता है, उपभोग, तो उपभोग करने की प्रवृत्ति। ठीक है, सेव का मतलब क्या होता है, बचत। अरे आप इतना समझो, देखो इतना तो अपन मैथ्स वगैरह में या नॉर्मली पढ़ते हैं, इतनी तो बुद्धि अपन में भी होगी, पर तो सेविंग्स कैसे निकालते हैं, तो सेविंग बराबर क्या होता है, अपनी बचत बराबर कैसे निकालते हैं, तो बचत अपन कैसे निकालते हैं, तो जितनी इनकम होती है, जितनी क्या होती है इनकम, बोले तो क्या होती है आय, अगर उसमें से, उसमें से जितना अपन ने यूज ले लिया, मतलब जितना उपभोग कर लिया, उपभोग मतलब क्या कर लिया, कंज्यूम कर लिया, तो आय में से कंज्यूम को माइनस करेंगे तो क्या सेविंग आ जाएगी। और यहाँ हम फ्रैक्शन ग्रुप में मान के चल रहे हैं कि कंप्लीट हमारी आय कितनी है, तो आय मान के चल रहे हैं वन, और कंज्यूम उपभोग को किससे दर्शा रहे हैं, सी से। इसका मतलब हम सेविंग जो मार्जिनल जो प्रवृत्ति होती है, जो बचत करने की प्रवृत्ति होती है, वो बराबर हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, वन माइनस सी। उपभोग को किससे दर्शा रहे हैं, सी से। तो यहां याद रखना, इनकम को क्या बोल रहे हैं, कंप्लीट इनकम अपने आप में कितनी, एक, उसमें से उपभोग कितना किया तो अपन ने सी किया, उपभोग मतलब कंज्यूम मतलब क्या किया, सी, तो बचत बराबर क्या हो जाएगा, वन माइनस सी। और अभी भी मैंने बताया व्यय गुणक कैसे निकाला जाता है, तो वन अपॉन बचत करने की जो आपकी प्रवृत्ति है। तो बताओ ये कैसे निकालेंगे? तो आप बोलोगे सर वन अपॉन और बचत करने की प्रवृत्ति, और बचत करने की प्रवृत्ति क्या होती है? अभी भी अपन निकाला वन माइनस सी, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? One upon one minus C. तो बताओ एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर क्या हो जाएगा? One upon one minus C. ठीक है, ये एक इकोनॉमिक टर्म है, मैंने कोशिश की आपको शॉर्ट से शॉर्ट समझाने की। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तो आ, आप एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर कैसे एक्सप्रेस करोगे? One upon one minus C से। किससे? One upon one minus C से। तो इसी के साथ अपने इस मॉक टेस्ट के सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आए होंगे और चीज़ों को आपने समझा होगा। आगे से याद भी रखना इस टाइप के क्वेश्चन है जो मैं हर मॉक टेस्ट में कहता रहता हूं। बाकी आप अच्छे से पढ़ो, ठीक है। मिलते हैं अपन नेक्स्ट किसी पेपर के सॉल्यूशन के अंदर। Thank you.